हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं comparison of charge and masses के बारे में, ठीक है। तो इस लेक्चर को हम लोग स्टार्ट करेंगे, बट उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो लेक्चर लेक्चर के अंदर हम लोग दो चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं। एक तो हम पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिक charge और दूसरा हम मास के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इलेक्ट्रिक charge मैं इधर लिख देता हूँ, इलेक्ट्रिक charge, इलेक्ट्रिक charge. दूसरा हम पढ़ने वाले हैं मास के बारे में। This is electric charge, this is mass, clear. अब यहाँ पे मैं डिवाइडर बना देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट जो है इलेक्ट्रिक charge की बात करें तो इलेक्ट्रिक charge, इलेक्ट्रिक charge आप लोगों ने पढ़ा होगा, electric charge of on a body may be positive, on a body may be positive, negative और जीरो। कि भाई किसी भी बॉडी के ऊपर जो charge जो है हो सकता है पॉजिटिव हो, हो सकता है नेगेटिव हो, हो सकता है जीरो हो। बट अगर मैं बात करूं मास की, तो mass on a body, mass of a body is always is always positive in nature. हमेशा मास की वैल्यू हमेशा कैसे रहेगी? पॉजिटिव रहेगी। सेकंड पॉइंट की बात करूं, electric charge on a body must be quantized. Quantize होना बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी बॉडी के ऊपर charge body, on a charge body, on charge body must be quantize. तो Q की वैल्यू जो होगी that is equal to small n E, N की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, G one, one two three up to N, और E की वैल्यू हो जाएगी वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो यहाँ पे आप लोगों को पहले ही एक्सप्लेन कर रखा है कि क्वांटाइजेशन ऑफ charge होता क्या है। मैंने आप लोगों को बता रखा है कि किसी भी बॉडी के ऊपर जो charge होगा वो हमेशा वो एक इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई होगा। तो ये चीज़ मैंने आप लोगों को बता रखा है। और एन की वैल्यू हमेशा होल नंबर में होगी, कभी भी फ्रैक्शन के अंदर एग्जिस्ट नहीं कर सकती, और यही कहलाता है क्या, क्वांटाइजेशन ऑफ charge. बट अगर मैं बात करूं mass of mass of body never be Mass of body yet not be quantized. अभी तक जो मास है वो क्वांटाइज नहीं किया जा सका है। क्वांटाइजेशन ऑफ मास के बारे में अभी तक हमें पता नहीं है, ठीक है। तो ये मास जो है वो फ्रैक्शन में भी एग्जिस्ट कर सकता है और होल नंबर में भी एग्जिस्ट कर सकता है। तो ये बात आप लोगों को माइंड में रखनी होगी। थर्ड पॉइंट की बात करता हूँ तो electric charge, electric charge is invariant. Invariant का मतलब क्या हो गया? व्हेन इफ अगर मैं बोलूँगा कि इनवेरिएंट तो इसका मतलब ये हो गया कि इलेक्ट्रिक charge की वैल्यू वेरी नहीं करेगी। और कब नहीं वेरी करेगी? Electric charge does not change with speed of body. Speed of body, body के स्पीड के साथ इलेक्ट्रिक charge चेंज नहीं होता है, ये बात आप लोगों को याद रखना है। बट अगर मैं बात करूँ मास की, तो mass of a body is vary with speed of body. Body के स्पीड के साथ साथ वेरी कर जाता है। तो ये चीज़ आप लोग, तो मैं ये कह सकता हूँ कि मास जो है वो वेरिएबल है, मास वेरी कर सकता है। कब वेरी करेगा? जब वो उसकी स्पीड चेंज होगी, मतलब कि उसकी स्पीड उसके पास होगी। तो जो हम लोग पढ़ते हैं, जैसे किसी बॉडी का मास फाइव के जी है तो वो मास रेस्ट मास हम लोग पढ़ रहे होते हैं। तो अगर मैं बात करूँ मास वेरिएबल है तो उसकी मास कैसे वेरी करेगी, वो इस रिलेशन से वेरी करेगी। और ये फॉर्मूला आप लोग पढ़ोगे स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के अंदर। यहाँ पे एम नॉट जो है, M naught is the rest mass, M naught क्या है, रेस्ट मास है। और यहाँ पे वी जो है, ये v is the speed of body, speed of body. और ये जो सी जो है ये है speed of light, speed of light. Clear. चलिए अब हम आगे चलते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको आगे। फोर्थ पॉइंट की बात करें तो charge की अगर मैं बात करूं तो charge on a system, isolated system is always conserve. Charge on a ice on a system या isolated system is always conserve. किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम के ऊपर charge हमेशा कंजर्व रह, रहता है। ये चीज़ हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ रखा है, आप एक बार जाके देखिएगा। मास की बात करें तो mass of a body can not be conserve, can not be conserve because some mass will convert into the energy, क्योंकि कुछ मास एनर्जी के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि E is equal to होता है एम सी स्क्वायर। ये भी हम लोगों ने इस Einstein special theory of relativity के अंदर पढ़ रखा है, है ना। E is equal to M C square होता है, ये आप लोगों को पता है। E is the energy, M is the mass, C is the speed of light, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर मैं पॉइंट की बात करूँ, नेक्स्ट अगर मैं पॉइंट की बात करूँ तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करता हूँ। तो electrostatic force between two charges, between two charges may be attractive, may be attractive और may be repulsive. But अगर मैं बात करूं इलेक्ट ग्रेविटेशनल फोर्सेस की बात कर रहा हूं, ग्रेविटेशनल फोर्सेस की बात कर रहा हूं between two mass, between two mass is always attractive in nature. तो is always attractive in nature, is always attractive in nature. तो ये चीज़ आप लोगों को माइंड में रखना होगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ रखा है कि लाइक चार्जेस जो है वो आपस में एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। वैसे ही ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पढ़ रखा है कि ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव नेचर का होता है। नेक्स्ट अगर मैं पॉइंट की बात करूं कि electric charge always exist with mass, electric charge हमेशा मास के साथ एग्जिस्ट करेगा। बट अगर मैं बात करूं मास की, mass can exist with charge, exist कर सकता है और मे नॉट एग्जिस्ट विद, नहीं, charge मास जो है can exist with charge and यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि ये कोई कंपलसरी नहीं है कि charge जो है मास के ऊपर हमेशा रहे, है ना। तो मैं कह सकता हूँ ए बॉडी, यहाँ पे मैं इसको a body may possessing, a body possessing mass mass may not have any net charge, may not have any charge. तो किसी भी बॉडी के ऊपर अगर मैं बोलूँगा कि उसके पास मास है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उसके ऊपर charge होना ज़रूरी है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। charge हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, बट बॉडी के साथ मास का होना ज़रूरी है। हाँ, कोई भी बॉडी के ऊपर अगर charge है तो ऐसा मैं नहीं कह सकता कि उस पर मास नहीं हो, मास होना कंपलसरी है, बिना मास के charge एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। तो I hope आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching this.